जैसा कि दोस्तों मैंने आपसे प्रॉमिस कर रखा था कि आने वाले दिनों में मैं BSc first year, second year और थर्ड ईयर के लिए नए बैचेस स्टार्ट करूंगा। तो क्लास स्टार्ट करने से पहले सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि हमें syllabus जानना चाहिए, हमारे syllabus क्या है। तो खासकर सबसे बड़ी बात है हमारे जो BSc 1st year के स्टूडेंट हैं, जो नए स्टूडेंट हैं, अभी वो अलग-अलग यूनिवर्सिटी में जाएंगे और वहाँ पर उनके प्रॉब्लम ये है कि उन्हें syllabus नहीं पता है, ठीक है। तो सबसे पहले उन्हें syllabus पता होना चाहिए। और यहाँ पर मैं एक इंपॉर्टेंट चीज़ बता दूँ कि मैं यहाँ पर जो syllabus लेकर आया हूँ वो महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ का है। और एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये भी है कि कहीं भी किसी भी यूनिवर्सिटी के अगर syllabus को देखा जाए तो सभी में थोड़े बहुत डिफरेंसेस होंगे, 90% सभी के syllabus जो होंगे वो सिमिलर होंगे, ठीक है। केवल 10% का डिफरेंस होगा। तो आप अपनी जो तैयारी है इस syllabus के अकॉर्डिंग कर सकते हैं, आप किसी भी यूनिवर्सिटी के हों। अगर आप महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ के हैं तो अच्छी बात है, बाकी आप किसी भी यूनिवर्सिटी को हों, चाहे पूर्वांचल यूनिवर्सिटी के हों, चाहे BHU के हों या फिर अदर किसी यूनिवर्सिटी के हों, आप इस syllabus से तैयारी कर सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में मैं आप सभी के लिए BSc 1st year Botany के syllabus को लेकर आया हूँ, ठीक है। तो उनका जो फर्स्ट पेपर होगा वो होगा diversity of virus, bacteria and fungi, जो कि 50 नंबर का होगा, ठीक है। सेकंड पेपर है diversity of algae, lichen and bryophytes, जो कि 50 नंबर का होगा। थर्ड पेपर है diversity of pteridophytes and gymnosperm and elementary palaeobotany, ये भी 50 नंबर का होगा। और जो लास्ट आपका होगा वो होगा प्रैक्टिकल, जो कि 50 नंबर का होगा। तो ओवरऑल आपके जो बॉटनी है वो 200 नंबर के होंगे। तो आपके बॉटनी में 3 पेपर होंगे, फर्स्ट, सेकेंड, थर्ड, आप याद रखिएगा, ठीक है। आइए देखते हैं कि सभी पेपर में क्या-क्या syllabus दिए हुए हैं। आप हर एक पेपर में किस syllabus को या किस टॉपिक को पढ़ेंगे, आपको ये जानना ज़रूरी है। और मैं आने वाले समय में जो भी वीडियो अपलोड करूँगा वो इसी syllabus के अकॉर्डिंग अपलोड करूँगा। इन केस आप अदर यूनिवर्सिटी के हैं, आपका अगर थोड़ा सा भी syllabus में डिफरेंस है तो आप ज़रूर हमें कमेंट में बताइएगा, मैं उस पर वीडियो बनाने की कोशिश करूँगा और ज़रूर उस पर वीडियो अपलोड करूँगा। तो आपसे मैं कहना चाहूँगा कि यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आने वाले समय में आपकी बीएससी की जो तैयारी है हमारे यूट्यूब चैनल S.M.CLASSES पे फ्री ऑफ कॉस्ट मिलने वाले हैं। तो आप हमारे चैनल पर बने रहिए और अपनी तैयारी प्रॉपर तरीके से करते रहिए। तो हमारे जो BHU BSc entrance exam देने वाले स्टूडेंट हैं वो भी किसी न किसी यूनिवर्सिटी में ज़रूर अप्लाई किए होंगे, ठीक है। अगर उनकी BHU में हो जाती है तो बहुत अच्छा है, अदरवाइज़ वो किसी और यूनिवर्सिटी में जाएंगे तो syllabus का जो पैटर्न है उनको इसी तरह दिखाई देगा, ठीक है। सिमिलरिटी आपको ऐसे ही मिलेगी। आइए देखते हैं फर्स्ट पेपर हमारा, जो कि मैंने बताया था diversity of virus, bacteria and fungi है। तो उसमें देखते हैं कि syllabus में क्या-क्या मेंशन है, ठीक है। तो अगर हम यूनिट फर्स्ट की बात करें तो history of history, nature, classification of virus, bacteria and fungi. तो इसमें वायरस, बैक्टीरिया और फंजाई के नेचर और क्लासिफिकेशन को देखना है। फिर उसके बाद है history of virology and bacteriology, prokaryotes and eukaryotes cell structure, ठीक है। इसमें बैक्टीरिया, माइकोप्लाज्मा और ईस्ट के बारे में जानना है, उनके structure, classification and nature of viruses.
Structure of gram positive and gram negative and classification based on the structure of bacteria, classification, thallus organisation, reproduction in fungi, economic importance of fungi. तो ये पूरे टॉपिक है उनके यूनिट फर्स्ट में। तो यूनिट फर्स्ट में आपको मेनली क्लासिफिकेशन पढ़ना है, स्ट्रक्चर पढ़ना है और नेचर पढ़ना है। और किसके बारे में पढ़ना है, वायरस, बैक्टीरिया और फंजाई। और एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये है इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस ऑफ फंजाई, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। आप लोगों ने प्रीवियस क्लासेस क्लास ट्वेल्थ में ज़रूर पढ़ा होगा, ठीक है। तो मैक्सिमम आपके जो syllabus हैं आपके इलेवेंथ से मिलेंगे, ठीक। आप पहले प्रॉपरली उनको भी पढ़ लीजिए। बस यहाँ पर हमें थोड़ा सा ब्रॉड पढ़ना है और जो हमारे हिंदी मीडियम वाले स्टूडेंट हैं वो इंग्लिश मीडियम में पढ़ेंगे। थोड़ा सा चेंजेस बस इतना ही रहेगा। कहाँ पर आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ना है, कहाँ पर मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, वो सभी मैं जब वीडियो बनाऊंगा हर एक टॉपिक पर आपको बताते चलूँगा। तो यहाँ पर बात हुई यूनिट फर्स्ट की। बढ़ते हैं हम यूनिट सेकेंड की ओर। फर्स्ट पेपर में यूनिट सेकेंड क्या है, यूनिट सेकेंड में क्या-क्या टॉपिक मेंशन है ये देखते हैं। तो यूनिट सेकेंड जो है टोटली बेस्ड है वायरस पे। तो इसमें हम symptom of virus, infection in plant, transmission of plant viruses, genome organisation, replication of plant viruses like tobacco mosaic virus, technique in plant virus purification, serology, electron microscopy, structure and multiplication of bacteriophage, structure and multiplication of viroids, इन सभी टॉपिक के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। तो इस टॉपिक में हमें पढ़ना है वायरस से हो, जो सिम्टम होते हैं प्लांट में उसके बारे में पढ़ना है, कैसे वायरस ट्रांसमिट होते हैं प्लांट में इसके बारे में पढ़ना है, वायरस के जीनोम के बारे में पढ़ना है, वायरस में कैसे रिप्रोडक्शन होता है, रिप्लिकेशन होता है, और स्पेशली हमको टीएमबी के बारे में पढ़ना है। फिर उसके बाद टेक्निक इन प्लांट वायरस पढ़ना है लाइक प्यूरिफिकेशन, सेरोलॉजी और इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप के बारे में जानना है। उसके बाद हम बैक्टीरियोफेज के स्ट्रक्चर, उसके मल्टीप्लिकेशन यानी कि रिप्रोडक्शन के बारे में जानेंगे, उसके स्ट्रक्चर के बारे में जानेंगे, वायरॉइड्स के बारे में जानेंगे। वही बात करें हम यूनिट थर्ड की, जो कि टोटली बेस्ड है बैक्टीरिया पे। तो इसमें हम न्यूट्रिशनल टाइप ऑफ बैक्टीरिया पढ़ेंगे, ठीक है, यानी कि न्यूट्रिशन के अकॉर्डिंग बैक्टीरिया को कैसे डिवाइड किया गया है। तो हम लोग पढ़ेंगे ऑटोट्रॉप, हेट्रोट्रॉप, कीमो हेट्रोट्रॉप, ठीक है, ये सब टॉपिक आएंगे। फिर उसके बाद है metabolism in different nutritional type, ठीक, nitrogen cycle, bacterial genome, plasmid, bacterial cell division, variability in bacteria, mutation, principle of genetic recombination, technique in sterilization, bacterial culture, staining, economic importance. तो ये सभी टॉपिक हम लोग को बैक्टीरिया के केस में पढ़ने हैं। वही बात करते हैं यूनिट फोर की। तो यूनिट फोर टोटली बेस्ड है फंजाई पर। तो इसमें हम कैरेक्टरिस्टिक फीचर और क्लासिफिकेशन और लाइफ साइकिल पढ़ेंगे। तो जैसे कि मस्टिगोमाइकोटिना में हम एल्ब्यूगो पाइथियम के बारे में पढ़ेंगे, एस्कोमाइकोटिना में हम सैक्रोमाइसिस, एस्परजिलस, एस्कोबोलस के बारे में पढ़ेंगे, बेसिडियोमाइकोटिना में हम एस्टिलागो, पक्सीनिया और पॉलीपोरस एगेरिकस के बारे में पढ़ेंगे।
और ड्यूटेरोमाइकोटिना में हम पढ़ेंगे फ्यूजेरियम के बारे में। तो ये तो हुआ हमारा बॉटनी फर्स्ट पेपर का syllabus. आप इसको अच्छे से देख लीजिए या फिर स्क्रीनशॉट ले लीजिए और आप इसी से पूरी तैयारी करिए। आपके अगर जो चेंजेस मिलेंगे अलग-अलग यूनिवर्सिटी में तो डिफरेंस ये मिलता है कि यहाँ पर जो जेनरा दिए हैं वो स्पेशली कहीं बढ़ जाते हैं, कहीं घट जाते हैं या कोई अदर जेनरा दे देता है, बस यही चेंजेस रहते हैं। बाकी फंजाई, बैक्टीरिया में मैक्सिमम टॉपिक सिमिलर रहते हैं, ठीक है। आपको फंजाई में यही डिफरेंस मिलेंगे जेनरा के, ठीक है। आइए सेकंड पेपर की बात करते हैं, देखते हैं सेकंड पेपर में क्या syllabus है। तो जैसा कि मैंने बताया था सेकंड पेपर है diversity of algae, lichen and bryophytes, जो कि मैक्सिमम फिफ्टी नंबर का है, ठीक है। यूनिट फर्स्ट में हमें general character, range of thallus organisation, classification, ultra structure of eukaryotic algae cell, cyanobacterial cell, economic importance of algae, lichen classification, thallus organisation, reproduction, physiology and role in environmental pollution. तो ये टॉपिक आपको यूनिट फर्स्ट में पढ़ने हैं। तो इसमें आपको एल्गी, लाइकेन और ब्रायोफाइट के थैलस ऑर्गेनाइजेशन, स्ट्रक्चर, रिप्रोडक्शन और इनका रोल जो है इन्वायरमेंट के केस में ये पढ़ना है। वहीं बात करें हम यूनिट सेकंड की, तो यूनिट सेकंड में आपके एल्गी से रिलेटेड है, जिसमें कि हम अलग अलग जेनरा को पढ़ेंगे, ठीक है। जैसे कि आपको Cyanophyta, Chlorophyta, Bacillariophyta, Xanthophyta, Phaeophyta, Rhodophyta ये सभी पढ़ने हैं। उसमें अलग अलग जेनरा हैं, आप देख सकते हैं, इन जेनरा को आपको पढ़ना है। वही बात करते हैं यूनिट थर्ड में, तो यूनिट थर्ड में आपको ब्रायोफाइटा पढ़ना है, जिसमें कि हम ब्रायोफाइटा के general character, classification, reproduction, gametophyte और स्पोरोफाइट ऑर्गेनाइजेशन के बारे में पढ़ेंगे। और यहाँ पे कुछ जेनरा दिए हुए हैं, जिसमें कि आप ब्रायोस्पिडा में पोनोगेटम पढ़ेंगे, एंथ्रोस्टॉप्सिडा में एंथोसिरॉस पढ़ेंगे, वहीं हिपैटिकोप्सिडा में रिक्सिया और मार्केंसिया को पढ़ेंगे। तो आपको टोटल फोर जेनरा ब्रायोफाइटा में पढ़ना है, ठीक है। तो क्लासिफिकेशन, रिप्रोडक्शन, गैमेटोफाइट, स्पोरोफाइट और जनरल कैरेक्टर आप ब्रायोफाइट में इन फोर जेनरा के थ्रू पढ़ेंगे। ये तो बात हुई बॉटनी सेकंड पेपर की। आइए नेक्स्ट हम बात करते हैं बॉटनी थर्ड पेपर की, जो कि हमारा लास्ट पेपर है। थर्ड पेपर में हमें डाइवर्सिटी ऑफ टेरिडोफाइट, जिम्नोस्पर्म और एलिमेंट्री पैलियोबॉटनी के बारे में पढ़ना है। तो इसमें हम टेरिडोफाइटा, जिम्नो जिम्नोस्पर्म और जीवाश्म विज्ञान के बारे में पढ़ेंगे। तो यूनिट फर्स्ट हमारा टेरिडोफाइट से रिलेटेड है, जिसमें कि आप उसके general features, classification, stelar system जो कि मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है, और comparative study of morphology, anatomy, vegetative and reproductive system in following genera में पढ़ेंगे, जैसे कि लाइकोपोडियम है, सेलेजिनेला है, राइनिया है, इन सब के बारे में पढ़ेंगे। ये तो बात हुई यूनिट फर्स्ट की। वही बात करें हम यूनिट सेकंड की। यूनिट सेकंड में हम general and comparative account of gametophyte sporophyte system पढ़ेंगे, ठीक है।
तो इसमें हेट्रोस्पोरी और सीड हैबिट पढ़ना है, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। ये भी आपके टेरिडोफाइट से ही है। यूनिट थर्ड में हम जिम्नोस्पर्म पढ़ेंगे। जिम्नोस्पर्म में हमें साइकी साइकस पढ़ना है, साइकेडेल्स में, ठीक है। और इसके जिम्नोस्पर्म के क्लासिफिकेशन, जनरल कैरेक्टर और मार्फोलॉजी, एनाटॉमी के केस में पढ़ना है। जैसे जैसे कि हम लोग साइकस में कोरोडाइड रूट्स पढ़ेंगे, फिर पाइनस नीडल पढ़ेंगे। ये सब बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं जो कि आपके हर साल एग्जाम में आते हैं। यूनिट फोर्थ में हम स्टडी ऑफ मार्फोलॉजी, एनाटॉमी ये पढ़ना है। ये भी आपके जिम्नोस्पर्म के हैं, जिसमें कि पाइनस और इफेड्रा के बारे में पढ़ना है। इसके अलावा पेलियोबॉटनी पढ़ेंगे तो पेलियोबॉटनी में हम एलिमेंट्री पेलियोबॉटनी पढ़ेंगे, जनरल अकाउंट पढ़ेंगे, टाइप्स ऑफ फॉसल्स पढ़ेंगे, मेथड्स ऑफ फॉसिलाइजेशन पढ़ेंगे एंड जियोलॉजिकल टाइम स्केल पढ़ेंगे। ये टॉपिक आपको पढ़ना है पेलियोबॉटनी में। तो ये है आपके बॉटनी के syllabus BSc 1st year के। आप इन syllabus को देख लीजिए, नोट कर लीजिए। अब इसी के अकॉर्डिंग हम पर डे या जितने भी आने वाले दिन हैं उसमें आपके syllabus को कंप्लीट करेंगे। तो दोस्तों आपको syllabus के अकॉर्डिंग या फिर कोई भी डाउट हो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।